Hello students, Study Hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं Data Structure का next topic which is algorithm. What do you mean by an algorithm? कि algorithm होता क्या है, किस वे से हम इसको यूज़ करते हैं एंड कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिनका हम यूज़ करते हैं algorithm को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what do you mean by the, the algorithm? Algorithms क्या होते हैं? A step by step procedure for solving a problem. मतलब a step by step procedure, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है जिससे हम क्या करते हैं, प्रॉब्लम को सोल्व करते हैं। मतलब हमारे पास क्या होती है, एक प्रॉब्लम होती है, ये मेरे पास क्या है, कुछ ना कुछ इशू है या प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को मुझे क्या करना है, सोल्व करना है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए मैं स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसीजर बताया जाएगा, मेथड्स बताए जाएंगे, उन्हें हम क्या कहते हैं, algorithm. एग्जाम्पल के लिए लो आप कि मैंने क्या करना है, ए एंड बी का, ए एंड बी कुछ वेरिएबल है जिनके अंदर क्या है, हमने कुछ डेटा डाल रखा है, उन डेटा का मैंने क्या करना है, एडिशन परफॉर्म करवाना है। तो ये क्या बना, एक प्रॉब्लम बनी, एक क्वेश्चन बना जिसे मुझे सॉल्व करना है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कौन से स्टेप्स को मुझे फॉलो करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप कौन से प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ेगा, उसे ही हम क्या कहेंगे, algorithm.
हमारे channel Study Hack with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। देन कमेंट करें।
पास थ्री डिफरेंट मेथड्स होते हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, algorithm को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। उसमें से फर्स्ट मेथड है हमारे पास by using the flow charts. Flow charts क्या होते हैं, a diagram that represent steps of an algorithm, work flow and sequentially process. मतलब एक ऐसा डायग्राम जो रिप्रेजेंट करेगा स्टेप्स को कि हमें किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करना है या उस प्रॉब्लम, वो जो प्रॉब्लम है वो सोल्व कैसे हो रही है, उसका वर्क फ्लो क्या है और किस सीक्वेंस में हम उसे प्रोसेस कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने क्या लिया, adding the two numbers A and B. अब मुझे टू नंबर्स को ऐड करना है ए एंड बी, तो ए एंड बी को ऐड करना क्या है, एक प्रॉब्लम है, उसे हमें सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए जिस स्टेप्स को हम फॉलो करेंगे उसे बाय यूजिंग द डायग्राम्स हमें क्या करना है, शो करना है। तो फर्स्टली हमने क्या किया, स्टार्ट करेंगे हम प्रोग्राम राइट करना, देन हम क्या करेंगे, इनपुट लेंगे, यूजर से इनपुट लेंगे कि वो ए एंड बी में कौन सी वैल्यूज एंटर करना चाहता है या कौन सी ऐसी वैल्यूज हैं जिनका उसे सम चाहिए। अब आपने क्या करना है, सम लेना है 15 प्लस 5 का। आपने 15 वैल्यू डाली ए में एंड बी में क्या वैल्यू डाली, 5। आपने कैलकुलेटर में प्रेस किया कि मुझे 15 प्लस 5 का सम चाहिए, तो इसको सम करने के लिए आपने क्या करा, इक्वल्स टू प्रेस किया, देन क्या कर दिया, इसका आंसर आ गया हमारे पास 20। तो जो ये प्रोसेसिंग हुई है 20 तक आंसर आने की, इस प्रोसेसिंग को हम कैसे शो करेंगे। सबसे पहले आप कैलकुलेटर लोगे, स्टार्ट करोगे लिखना कि आपने कौन सी वैल्यूज को एंटर करना है, उसके बाद आप इनपुट दोगे कि जिन वैल्यूज को आप एडिशन करना चाहते हो उन वैल्यूज को आप एंटर करोगे। आपने एंटर करी 15 प्लस 5, देन आप क्या करोगे, इक्वल्स टू वाला साइन प्रेस करोगे ताकि आपको ए एंड बी का ऑप्शन जो आपने एंटर किया है वैल्यूज 15 प्लस 5 उनका सम मिल जाए। जैसे आप इक्वल्स टू पे क्लिक करोगे तो आपको क्या होगा, उसका सम प्रिंट हो जाएगा 20। देन एंड प्रोसेस एंड हो गया। सबसे पहले आपने स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद आपने बताया कि आपको कौन से नंबर का एडिशन चाहिए। देन आपने इक्वल्स टू प्रेस किया, ओके, कि जो भी मेरा फंक्शन था ये मैंने इनपुट्स डाल दी, अब मुझे आउटपुट चाहिए। जैसे आप इक्वल्स टू पे प्रेस करोगे आपको आंसर डिस्प्ले हो जाएगा कैलकुलेटर पे कि इसका आंसर क्या है, 20 है। देन प्रोसेस का क्या हो गया, एंड हो गया। आपको आंसर मिल गया तो आपका प्रोसेस क्या हो गया, फिनिश। नेक्स्ट कौन सा मेथड होता है हमारे पास, सूडो कोड। सूडो कोड क्या होता है, informational descriptions of the algorithm in a plain English. जब हम प्लेन इंग्लिश के या सिंपल इंग्लिश के वर्ड्स को यूज करते हैं एंड तब मेथड्स को डिस्क्राइब करते हैं कि ऐसे करना है, ऐसे करना है, देन ये हमारा कैलकुलेशन होकर हमें आउटपुट मिल जाएगा। सेम एग्जाम्पल लिया हमने कि हमने क्या करना है, ए एंड बी को या एक्स एंड वाई कुछ भी हमारे पास वेरिएबल है उसको ऐड करना है मैंने। उसके लिए हम सेम करेंगे। हमने फ्लो चार्ट में क्या रीड किया, सबसे पहले स्टार्ट, स्टार्ट की जगह यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, बिगिन, सेम है। नेक्स्ट आपने क्या किया था, ए एंड बी की वैल्यू का एंटर किया था, सेम एज इट इज आपने यहाँ किया, इनपुट दिया आपने एक्स की वैल्यू, नेक्स्ट में इनपुट दिया आपने वाई की वैल्यू। नेक्स्ट सम करने के लिए आपने बता दिया कि आपने इन दोनों वैल्यूज को एंटर करना है, 15 प्लस 5 को आपने एंटर करना है। अब आपको सम चाहिए, आप क्या करोगे, इक्वल्स टू प्रेस करोगे तो कैलकुलेटर क्या करेगा, जिन भी वैल्यूज को आपने एंटर करा है, एक्स की वैल्यू आपने 15 एंटर करी एंड वाई की वैल्यू आपने 5 एंटर करी, तो उसका सम वो किसमें दे देगा, सम नाम के वेरिएबल में। देन आपको प्रिंट हो जाएगा इसका सम क्या है, 20। इसको स्टार्टिंग से रीड करते हैं। देखो बिगन में हमने क्या करा, प्रोसेस को स्टार्ट किया, जैसे फ्लो चार्ट में स्टार्ट लिखा था। देन इनपुट किया मैंने एक्स की वैल्यू, इनपुट कर दी मैंने एक्स की वैल्यू 15। नेक्स्ट में मैंने इनपुट क्या किया, वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू भी एंटर कर दी मैंने 5। अब मुझे क्या चाहिए, सम चाहिए, तो सम कैसे होकर आएगा, 15 प्लस 5। जैसे आप इक्वल्स टू वाला बटन प्रेस करोगे तो आपका जो भी सम होगा इसमें 20, वो कौन से वेरिएबल में जाकर स्टोर हो जाएगा, सम नाम के वेरिएबल में। जैसे ही सम नाम के वेरिएबल में स्टोर होगा तो ये आपको क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा, सम की वैल्यू क्या है, 20। यही प्रोसेस होगा। देन एंड, जैसे ही आपको आंसर मिल जाएगा प्रोसेस क्या कर दोगे, फिनिश कर दोगे, एंड अप कर दोगे। सेम प्रोसेस जो हमने फ्लो चार्ट में रीड किया वही प्रोसेस हमारे पास क्या है, सूडो कोड में है। हमने क्या रीड किया, फ्लो चार्ट। सेकंड हमने किया सूडो कोड एंड थर्ड हम रीड करने क्या जा रहे हैं, प्रोग्राम। अब प्रोग्राम क्या होता है, जो हमारा एल्गोरिदम होता है, मतलब हमारा जो प्रोसेस होता है, अगर उसके साथ अगर हम कोई डेटा स्ट्रक्चर को ऐड कर रहे हैं देन हमारा रिजल्ट प्रोडक्ट क्या मिलता है हमें, प्रोग्राम। एग्जाम्पल लेते हैं इसका सेम, एडिंग टू नंबर्स को हमने ऐड करना है, प्रोग्राम का यूज किया है। सबसे पहले हमने लिखा hash include iostream dot h void main then bracket Int a b and sum को इनिशियलाइज कर दिया मैंने जीरो से, वेरिएबल्स ले लिए। देन मैंने क्या करा, यहाँ पर वैल्यूज को एंटर करवाना है, तो मैंने डिस्प्ले कर दिया कि टू वैल्यूज को एंटर करो। यहाँ पर आपने सी इन के अकॉर्डिंग वैल्यूज को एंटर कर दिया। देन आपको क्या मिलेगा कि सम क्या है, ए प्लस बी है। सेम प्रोसेस आप बार बार वही कर रहे हो। आपने प्रोग्राम लिखना स्टार्ट किया, लिखने के बाद आपने क्या किया, ए एंड बी की वैल्यू एंटर किया। एंटर करने के बाद आप इक्वल्स टू प्रेस करोगे तो आपको क्या मिलेगा, सम मिलेगा, एंड सम की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। तो मेथड एक ही होता है, एल्गोरिदम एक ही होती है जो हमारा प्रोसेस है, लेकिन उसको रिप्रेजेंट करने के वे डिफरेंट डिफरेंट हो जाते हैं। जैसे हमने फ्लो चार्ट रीड किया, सूडो कोड एंड प्रोग्राम। हमारे पास sub algorithms. What are sub algorithms? A sub algorithm is a complete and independently defined algorithm which is used by the some main algorithm and by some other algorithms. मतलब सब एल्गोरिदम क्या होता है, एक कंप्लीट और इंडिपेंडेंट एल्गोरिदम होती है which is used by the some main algorithm, जिसे कोई मेन एल्गोरिदम यूज करता है, and by the other sub algorithm. Sub algorithm क्या होती है, एक ऐसी एल्गोरिदम होती है जिसे या तो कोई मेन एल्गोरिदम कॉल कर रही है या फिर कोई उससे भी डिफरेंट सब एल्गोरिदम उसे कॉल कर रहा है। The relationship between an algorithm and the sub algorithm is a similar to the relationship between a man program, main program and sub program in a programming language. मतलब क्या रिलेशनशिप होता है एक एल्गोरिदम में और सब एल्गोरिदम में? जो रिलेशनशिप होगा किसमें, between a main program and sub program. Main program क्या होगा, जो मेन का बड़ा प्रोग्राम होता है जिसमें हम पूरी कोडिंग करते हैं, सारा कोडिंग उसी में होती है। अगर जैसे मैंने कोई फंक्शन बनाया, एग्जाम्पल लेते हैं हम, मेरे पास क्या है, मेन में मैंने कुछ ना कुछ वैल्यूज एंटर कर रखे हैं, कुछ प्रोग्राम्स राइट कर रखा है। यहाँ पर सपोज करो कि मैंने सम नाम का एक फंक्शन बना रखा है कहीं मेन से बाहर किसी स्कोप में, और यहाँ से मेन से मैंने उसे कॉल करा। सम नाम का जो फंक्शन है वो मेन में डिफाइंडेड नहीं है, मेन से बाहर कहीं डिफाइन किया हुआ है, इनिशियलाइज कर रखा है। देन सम के थ्रू, मेन के थ्रू हम क्या कर रहे हैं, सम नाम के स्मॉल फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। तो ये हुआ हमारे पास मेन प्रोग्राम, एंड सम क्या हुआ हमारे लिए, सब एल्गोरिदम या सब प्रोग्राम। अब फॉर्मेट क्या होता है इसका, जनरल सीक्वेंस कैसे हम इसको यूज करते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, सब एल्गोरिदम का कुछ ना कुछ नेम देंगे एंड उसके अंदर क्या करेंगे, पैरामीटर्स पास करेंगे। अब ये फंक्शन है मेरे पास सम नाम से, तो सम मैंने क्या कर दिया, उस सब एल्गोरिदम का नेम क्या है, सम। एंड हो सकता है यहाँ पर कुछ पैरामीटर पास हो, और ये भी हो सकता है कि पैरामीटर पास ना भी हो, कंपलसरी नहीं है पैरामीटर को पास करना, नल वैल्यू भी हम दे सकते हैं। Here S name is the sub algorithm. S name क्या है, सब एल्गोरिदम का नेम है, and P one, P two and up to P N तक ये क्या है मेरे पास, पैरामीटर्स हैं which are use to transmit the data between the sub algorithms and the calling algorithms. जो क्या कर रहे हैं, डेटा को ट्रांसफर कर रहे हैं सब एल्गोरिदम से मेन एल्गो तक एंड मेन से सब एल्गो तक। Sub algorithm is complete when the statement return rather than is exit the statement is encountered. मतलब जो हमारी सब एल्गोरिदम होती है वो कब कंप्लीट होती है जाकर, जब हम उससे कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न में ले रहे हैं। अब हमने सम नाम का जो फंक्शन बनाया था उससे हमने कुछ ना कुछ रिटर्न में तो लिया होगा, एडिशन लिया ना हमने टू वैल्यूज का या मैनी वैल्यूज का, तो वो क्या कर रहा है, कुछ ना कुछ वैल्यू रिटर्न कर रहा है। अगर हमने सब एल्गोरिदम या सब प्रोग्राम बनाया और वो कुछ वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा तो उसका बेनिफिट नहीं है हमें कुछ भी बनाने का, तो इसलिए रिटर्न करना क्या है, compulsory, rather than is exit the statement. Next हमारे पास types of sub algorithm. Sub algorithm के भी फर्दर आगे टाइप्स होते हैं। फर्स्ट टाइप है हमारे पास फंक्शन सब एल्गोरिदम, प्रोसीजर सब एल्गोरिदम। तो हम फर्स्ट रीड करते हैं कि फंक्शन सब एल्गोरिदम क्या होते हैं। It returns only a single value to calling the algorithm, whereas the procedure sub algorithm may return more than one values. मतलब ये क्या करेगा, it returns only a single value. जब भी हम फंक्शन सब एल्गोरिदम बनाएंगे वो एक सिंगल वैल्यू को रिटर्न करेगा टू द कॉलिंग एल्गोरिदम, जब उसे कोई और एल्गोरिदम, मेन एल्गोरिदम कॉल करेगा। Whereas the procedure sub algorithm में रिटर्न मोर देन वन वैल्यू. ये भी हो सकता है कि ये एक वैल्यू रिटर्न करे या many values, two values and more than two values भी हो सकती हैं, बट ये कंपल्सरी है कि वो वैल्यू रिटर्न करे। नेक्स्ट है हमारे पास प्रोसीजर सब एल्गोरिदम। इसमें क्या होता है, it is invoked by the mean of call statement, there is a no need to call the statement in a function algorithm. जब भी हम प्रोसीजर एल्गो को कॉल करते हैं तो स्टेटमेंट में हमें फंक्शन एल्गोरिदम को कॉल करने की नीड नहीं पड़ती। तो ये था हमारा सब एल्गोरिदम एंड एल्गोरिदम का टॉपिक। इस वीडियो को समझने में अगर आपको कोई भी परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.